खुदगर्जी और मुनाफाखोरी ही इनका कारोबार होता है, पर आखिरकार वो हारेंगे क्योंकि गलत मंसूबे कभी कभी अपनी मंजिल नहीं पाते हैं। आपका साहस, आपकी बहादुरी, आपका साथ जो दीदी के साथ है, वो हर षड्यंत्र का मुकाबला करने के लिए तैयार हैं।
समाजवादी पार्टी के मुखिया Akhilesh Yadav ने दावा किया है कि दिल्ली सरकार ज्यादा दिन तक चलने वाली नहीं है। Akhilesh Yadav ने रविवार को Kolkata में आयोजित ममता बनर्जी की रैली में शामिल हुए। तृणमूल कांग्रेस ने रविवार को Kolkata में शहीद दिवस पर महारैली निकाली, जिसमें Akhilesh Yadav ने मुख्यमंत्री ममता बनर्जी के साथ मंच भी साझा किया। क्या कुछ कहें, आइए आपको सुनाते हैं। Kolkata की रैली में Akhilesh Yadav ने कहा कि हम और आप मिलकर सकारात्मक राजनीति करते हैं और सकारात्मक राजनीति का वक्त देश को बचाने के लिए आएगा। उन्होंने कहा कि जब हम देश की राजनीति को देखते हैं और आज की चुनौती बढ़ी है, सांप्रदायिक ताकतें षड्यंत्र रच रही है, जो सत्ता में लोग हैं और दिल्ली के इशारे पर जो लोग अलग-अलग जगहों पर बैठे हैं वो लगातार षड्यंत्र कर रहे हैं। इसके आगे क्या कुछ कह रहे हैं Akhilesh Yadav, आइए आपको सुनाते हैं।
नीति को देखते हैं तो आज की चुनौती बड़ी है। सांप्रदायिक ताकतें अपना षड्यंत्र रच रही हैं। जो सत्ता में लोग हैं दिल्ली में और दिल्ली के इशारे पर जो लोग बैठे हैं जगह-जगह पर, वो लगातार षड्यंत्र कर रहे हैं। लेकिन मैं जानता हूं आपका साहस, आपकी बहादुरी, आपका साथ जो दीदी के साथ है, वो हर षड्यंत्र का मुकाबला करने के लिए तैयार हैं। देश को ऐसी ताकतें हैं जो विभाजनकारी राजनीति के नाम पर बांट करके हमेशा के लिए राज करना चा-, चाहती हैं, लेकिन ऐसा करने में वो कुछ समय के लिए कामयाब भी हो जाएं, पर आखिरकार वो हारेंगे क्योंकि गलत मंसूबे कभी कभी अपनी मंजिल नहीं पाते हैं। जो इंसान और इंसाफ के साथ खड़े होते हैं, जीत आखिर उन्हीं की होती है। जो नकारात्मक लोग अंदर से डरे होते हैं, वही साजिश करते हैं। मुखबरी का काम तो कर सकते हैं, लेकिन सामने की लड़ाई लड़ करके जान देने की हिम्मत उनमें कभी नहीं, कभी नहीं होती है। खुदगर्जी और मुनाफाखोरी ही इनका कारोबार होता है, जिसको बढ़ाने के लिए सियासत करना चाहे, चाह के भी लोगों का भला कभी उनका मकसद नहीं होता, न कभी रहेगा ऐसे लोगों का।
इसलिए हर हाल में मैं किसी भी स्तर तक वो लोग गिर करके सत्ता में अपने हाथ में रखना चाहते हैं। हालांकि Bengal ने आप लोगों ने मिलकर के यहां मुकाबला किया, बीजेपी को हटा दिया, पीछे छोड़ दिया, यूपी भी आपके साथ रह करके पीछे छोड़ दिया। ये जो सत्ता में कुछ दिन के लिए आए हैं, ये कुछ दिन के मेहमान हैं। मैंने लोकसभा में भी कहा और आज भी कहता हूं, जो दिल्ली में सरकार में बैठे लोग हैं वो सरकार चलने वाली नहीं है, वो सरकार गिरने वाली है। और हम और आप लोग देखेंगे एक दिन कि यही सरकार गिरेगी और हमारे आपके लिए खुशियों के दिन भी आएंगे।
सपा प्रमुख ने शहीद रैली के दौरान Bengal में कहा कि आपने बीजेपी को पीछे छोड़ दिया है, वहीं उत्तर प्रदेश ने भी आपके साथ मिलकर पीछे छोड़ दिया है। कई बातें कही। इसी के साथ तमाम खबरों से रूबरू होने के लिए PunjabKesari.com को लाइक, शेयर, सब्सक्राइब करना न भूलें। धन्यवाद।